नर्शकार आटी भारत पर आपका स्वागत है बात करेंगे जैसे दिपावली का परवार है उसको लेकर कुम्हार जो है अपने कारिया में वह भी जुट चुके हैं इस वक्त हम दिखाएंगे आपको कि वह जो है अपने कारिया में जुट हुए और यहां पर लीपक वगेरा या जो भी दिपावली का जो समान होता है वह यहां पर तयार करने में जुट गए हैं उनसे बातचीत करेंगे कि जो दिपावली का जो परव है उस पर क्या कुछ वो तेयार करते हैं इस पर मारी करका सारे काम चोप ड़े गया जो फर पड़ा कुछ भी नियुआ है पिर बनाए तो रहे हैं कुछ नहीं पता पहले समान भी बच्चा पड़ा बहुत जो नरत्त नो रुतां भी किया था अच्छी बिरी भी करिये रिभने रत्तमों कुछ जो समान भी कर था दा सबस्क्राइब करते हैं, आरेक नंजने पर पड़ेगा. पड़ेगा पादेगा जली को ने रहें. सुमान तो बनाए रहें पर अपर बनाएं गथा रहें, ब्रोशा तो कुछ नहीं है. सुमान तो रखने पड़ेगा. थे भी दूप्रेगा. सब्सक्राइब करते हैं कि अधियर कम होगा है काम प्रेर कम है रहा कोई रजगार नहीं है कि तरह काम था पालों ठीक था इबुद्धन का लोग डून लगया जमी ठाप रहा काम पिछे जो तुम हार गे उसको कितना फर्क पड़ा है उस तेर पड़ा कुछ बिन भी क्या यह बना भी रहे हैं काफी दिनों से ऊपको दिखाएंगे यहां डह врем कि यह यह क्या चीर बनाई जारी है ओया धकन यहां पर जो है जैसे कुछ दिरे बात जो है गर बडे के उसी को लेकर और दिपावले का परावार रहा है उसी को लेकर यह समान है यहाँ पर तयार करने में जूटे हुए है आप कोई भी दिखाएंगे देखो पहले जो यह चलता था इनका चक्का यहाँ से चलाते थे लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलोजी बदल रही है अब देखते हैं कि कैसे यह जो है बिजली के जरिये जो है अब यह यहाँ पर अराम से घूम रहा है और भी दिखाएंगे हम आपको यहाँ पर जो समान है पुड़ा है लेकिन गहा की यहाँ पर नहीं है गाको की काफी कमी देखने को मिल रही है देखिए यहाँ पर जहां दीपक हम लोगों से भी अपील करेंगे कि ज्यादा ज्यादा इन चीजों के खरीदे क्योंकि इन आप यहाँ से खरीदार ही करेंगे कि तभी इन लोगों का जो है रोजगार चलेगा और रोजी रोटी जो है इनकी यहीं से ही चलती है हला कि समान तो इन्होंने बनाया है लेकिन दिपावली को देखते हुए हम आपको दिखाएंगे कि घड़े वगारा है और यह काफी समान जो है जैसे मैंने बोला था कि कुछ दिनों में जो है गरबडे का जो तिहार होता है उसको लेकर भी इन्होंने यहां पर तैयारियां की है आपको यह दिखा रहे हैं लेकिन ग्रहाक की अगर बात की जाए तो ग्रहाक यहां पर नहीं है जैसा इन्होंने बताया अब यह बज़रुग दमपत्ती है यहां पर ग्रहाकों का इंतजार कर रहे हैं कि कोई ग्रहाक आए इनसे यह जो चीजे इन्होंने बनाई हैं देखिए हम आपको दिखाएंगे काफी अच्छी कलाकारी जो है इनकी द्वारा पेस्की गई है सिर्फ इंतजार है तो ग्रहा का ऐसे में हम सभी से यह अपील करेंगे कि इन लोगों की मदद के लिए आप लोग आगे आएं क्योंकि इन लोगों का जो रोजिगार है रोजी रोटी है वो इसी काम से चलती है रादोर वयास पास की ख़बरों के लिए जुड़े रहें आर